हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो एक बहुत ही अच्छी खबर आ रही है, देख सकते हैं आप सिंचाई विभाग में यहाँ पर कितने सारे पद हैं। आप देख सकते हैं 600 पद jiledar के दिखाए गए हैं। उसके अलावा सींच पर्यवेक्षक के तेईस सौ नवासी पद हैं और सींचपाल के 6381 पद हैं। आप इतने सारे पदों को यहाँ देख सकते हैं। अब हो क्या रहा है, आप लोगों को सबसे बड़ी बात यहाँ ये पता चलने वाली है कि इनकी योग्यता कितनी सही कर दी गई है। देखो, jiledar की जो योग्यता है वो तो है स्नातक, मतलब ग्रेजुएशन वाले यहाँ पे फॉर्म फिल कर पाएंगे। और उसके बाद यहाँ पे ये जो दो वैकेंसी हैं जो सबसे ज़्यादा मात्रा में है, पहले सींचपाल की जो वैकेंसी होती थी उसमें टेंथ मांगा जाता था, अब भी क्या है ट्वेल्थ कर दिया गया है। और सींच पर्यवेक्षक में भी ट्वेल्थ मांगा गया है। पहले घुड़सवारी, इनकी सींचपाल की वैकेंसी के लिए घुड़सवारी जो है ज़रूरी थी, अब घुड़सवारी भी ज़रूरी नहीं है। उन्नीस सौ तिरपन की भर्ती नियमावली में बदलाव कर रहा है सिंचाई विभाग, ये सारी बातें कही गई हैं। इसके अलावा ये कहा गया है कि jiledar और सींच पर्यवेक्षक के केवल वन बाई फोर्थ पद, मतलब 25% पद ही ओपन होंगे, मतलब डायरेक्ट जो भर्ती होगी वो केवल 25% पदों पर होगी, जबकि सींचपाल के 100% पद मतलब तिरसठ हज़ार वो छः हज़ार तीन सौ इक्यासी टोटल पद ये जो है डायरेक्ट ही भरे जाएंगे। लेकिन ये जो है jiledar और सींच पर्यवेक्षक के पद 600 और तेईस सौ नवासी, ये पद केवल 25% ही भरे जाएंगे। इसका कारण ये है कि सींचपाल जो सात साल काम कर चुके हैं उन्हें सींच पर्यवेक्षक बनाया जाएगा और जो सींच पर्यवेक्षक सात साल काम कर चुके हैं उन्हें jiledar बनाया जाएगा। यहाँ पे आप पूरी पढ़ लेते हैं क्या दिया गया है। ये इंपॉर्टेंट मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। तो बहुत बड़ी खुशखबरी है कि इतने सारे पद आ रहे हैं। सिंचाई विभाग में अब सींचपाल की भर्ती के लिए अब घुड़सवारी अनिवार्य नहीं होगी। इसके लिए सड़सठ साल पुरानी भर्ती नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव भेज दिया गया है। साथ ही शैक्षणिक योग्यता भी हाई स्कूल के स्थान पर इंटरमीडिएट की जा रही है। वर्तमान में सींचपाल और सींच पर्यवेक्षक के आधे से ज़्यादा पद खाली हैं। अभी तक लागू उन्नीस सौ तिरपन की नियमावली के अनुसार सींचपाल के पद की भर्ती के लिए घुड़सवारी के साथ ही साइकिल की सवारी आना जरूरी था, लेकिन बदले ज़माने में इनकी आवश्यकता नहीं रह गई है। नहरों के किनारे कच्ची या पक्की पटरियां हैं जहां आसानी से बाइक से पहुंचा जा सकता है, इसलिए इन अर्हताओं को हटाने का निर्णय लिया गया है। और सिंचाई मुख्यालय की ओर से शासन को भेजे प्रस्ताव के मुताबिक सींचपाल के लिए इंटरमीडिएट, सींच पर्यवेक्षक के लिए भी इंटरमीडिएट और jiledar के पद के लिए स्नातक या समकक्ष होना अनिवार्य है। सींचपाल या सींच पर्यवेक्षक के लिए 18 से 40 वर्ष साल के लोग आवेदन कर सकेंगे, जबकि jiledar के लिए 21 से 40 साल की बीच उम्र के लोग जो है अप्लाई कर पाएंगे। jiledar के 25% पर सीधी भर्ती से देख सकते हैं आप यहाँ पर, और शेष पद सींच पर्यवेक्षक के प्रमोशन से भरे जाएंगे। वहीं सींच पर्यवेक्षक jiledar हो सकेंगे जिन्होंने पहले अपने पद पर कम से कम सात साल काम कर लिया है। ठीक उसी तरीके से उसका है। वहीं सींचपाल के सभी पद सीधी भर्ती से होंगे। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर लास्ट में लिखा है कि सींचपाल के सारे पद जो छः हज़ार तीन सौ इक्यासी पद हैं, ये टोटल पद जो है डायरेक्ट ही भरे जाएंगे। और ये प्रमुख अभियंता ए के सिंह ने बताया है कि शीघ्र ही नियमावली को शासन स्तर से मंजूरी मिलने की उम्मीद है और फिर उसके बाद ये वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। तो बहुत ही बड़ी खबर है, आप लोग तैयारी में लगे रहिएगा। UP triple S C PET होने के बाद ये वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाएंगी। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।